अगर टाइम से पहले आपके फेस की स्किन जो है वो लूज़ हो रही है, वो ढीली पड़ रही है, या फिर टाइम से पहले आपके फेस पर रिंकल्स आने स्टार्ट हो रहे हैं, तो आप क्या ऐसा करें जिससे कि ये रिंकल्स आने बंद हो जाएं या कम हो जाएं। आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी। Hello, my name is Priti and welcome to my channel Jazba. अपनी स्किन को टाइट बनाने के लिए या फिर आपकी स्किन पर रिंकल्स ना पड़े, इसके लिए आप हर रोज़ फाइव मिनट फेस एक्सरसाइज ज़रूर करें। फेस एक्सरसाइज करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब हम फेस एक्सरसाइज करते हैं तो इससे ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है और इससे हमारे फेस पर ग्लो भी आता है। जब हम हंसते हैं तो वो भी एक तरीके की एक्सरसाइज होती है, तो इसलिए हंसना भी अच्छा माना जाता है। आपको एक्सरसाइज करने के लिए अलग से टाइम निकालने की ज़रूरत नहीं है, आप कोई भी काम करते वक्त ये एक्सरसाइज कर सकते हैं। हर रोज़ फाइव मिनट फेस एक्सरसाइज करने से हमारा स्किन जो है वो टाइट भी होगा और टाइम से पहले उस पर रिंकल्स नहीं आएंगे। फेस एक्सरसाइज के अलावा आपको फेस मसाज भी करना है। हर रोज़ आपको दो बार अपने फेस का अच्छे से मसाज करना है, मॉर्निंग में और नाइट में। नाइट में सोने से पहले आपको किसी भी मॉइस्चराइज़र क्रीम से अपने फेस की अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना है, यानी कि मसाज करना है। मॉर्निंग में आफ्टर बाथ आपको अपने फेस का मसाज करना है। आपको किसी भी सनस्क्रीन से या फिर कोई भी मॉइस्चराइज़र क्रीम जो भी आप अप्लाई करते हैं उसे लेकर के अपने फेस पर मसाज करना है। इससे अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन होगा, आपकी स्किन टाइट भी होगी और ग्लोइंग भी होगी। आपको फेस मसाज जो करना है वो नीचे से ऊपर की ओर करनी है। नीचे से ऊपर की ओर अगर आप करेंगे तो ही आपके रिंकल्स जो हैं वो आने बंद होंगे या फिर कम होंगे। आपको जहाँ पर रिंकल्स पड़ने स्टार्ट हुए हैं वहाँ पर आपको मसाज ज़रूर से ज़रूर करने हैं। थर्ड पॉइंट है ice pack. Ice pack is good for our skin. Summers में जब भी आपको स्वेटिंग की प्रॉब्लम हो या जब भी आपको ऐसे लगे कि आपके फेस पर बहुत स्वेटिंग हो रही है, तो ऐसे में आप एक आइस पैक लीजिए और उसे अपने फेस पर रब करिए। जब आप आइस पैक से अपने फेस पर रब करते हैं तो इससे आपका फेस जो है वो फ्रेश हो जाता है। ये फेस वॉश का काम करता है। अगर आप आइस पैक रब करते हैं तो ये आपके पोर्स को डीपली क्लीन करता है, आपका फेस जो है वो अच्छे से क्लीन हो जाता है और इससे आपका फेस जो है वो टाइट भी होता है और ग्लोइंग भी होता है। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि आपको अपनी स्किन को हमेशा ही हाइड्रेट बनाकर रखना है। समर्स में इस चीज़ का आपको ज़्यादा ध्यान रखना है। आपको हमेशा ही लिक्विड लेते रहना है, आपको पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है। आपको अपने फेस पर लौकी का जूस हो गया, टमाटर का जूस हो गया, खीरे का जूस हो गया या फिर नींबू के जूस में आप हनी को मिक्स करके अपने फेस पर लगा सकते हैं। इससे आपका फेस जो है वो हमेशा ही हाइड्रेट रहेगा और, और जब आपका फेस हाइड्रेट रहेगा तो वो ग्लोइंग भी नज़र आएगा और टाइट भी रहेगा। समर्स में आप ग्रीन वेजिटेबल्स और फ्रूट्स ज़रूर खाएं। आप ऐसी चीज़ें खाएं जिसमें वाटर की क्वांटिटी जो है वो ज़्यादा पाई जाती है, जैसे कि आप कोकोनट वाटर पी सकते हैं, आप बनाना का मास्क अपने फेस पर लगा सकते हैं, आप वाटरमेलन को खा भी सकते हैं और अपने फेस पर लगा भी सकते हैं। आप मस्क मेलन जो है इसे भी खा भी सकते हैं और अपने फेस पर लगा भी सकते हैं। अगर आप इसको खाते भी हैं और फेस पर अप्लाई भी करते हैं तो इससे आपकी स्किन जो है वो अंदर से भी हाइड्रेट रहेगी और बाहर से भी हाइड्रेट रहेगी। आप जितना ज़्यादा इन सारी चीज़ों को खाएंगे, जितना ज़्यादा आप इन सारी चीज़ों को अपने फेस पर लगाएंगे, उतना ही ज़्यादा आप हाइड्रेट रहेंगे और उतना ही ज़्यादा आपकी स्किन जो है वो हेल्दी बनी रहेगी। अगर वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब भी करिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Thank you for watching.